बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel. पेश खिदमत है उर्दू novel Jannat ke patteepisode number 29। Thank you, मैं चलती हूँ, आप लोग चाय एंजॉय करें। वो फ़ो, फ़ोन लेकर वहाँ से उठाई और वो जानती थी कि अब चाय उन्होंने खाक एंजॉय करनी थी। वापस लाउंज में आते हुए उसने मोबाइल आ, का लॉग चेक किया। मैस, मैसेज और कॉल लॉग बिल्कुल क्लियर था, सारा कॉल रिकॉर्ड गायब। इरम की बच्ची, उसे इरम पे बेहद गुस्सा आया। कॉल रिकॉर्ड में मौजूद तमाम नंबर्स उसके पास महफूज ही थे। अलबत्ता जब वो तुर्क फ़ोन रेस्टोरेंट में छोड़ आई थी बयोक अदा जाने से कबल, तो उसके उसी पाकिस्तानी मोबाइल पे अब्दुल रहमान पाशा का फ़ोन आया था। उसका नंबर उसने महफूज नहीं किया था, वो बस कॉल लॉग में पड़ा रह गया था। अब वो मिट गया था। चलो खैर, उसने कौन सा कभी ए आर पी को कॉल करनी थी। जहान सोफे पे इसी तरह बैठा था, उसे आते देखकर उठ खड़ा हुआ। कैसे मिला मिर्चों का इस्तेमाल से? उसकी निगाहें हया के हाथ पे पड़े मोबाइल पे थीं। नहीं जहाँ, शुक्र के इस्तेमाल से बात बन जाए, हम वहाँ मिर्चें ज़ाया नहीं करते। वैसे पाकिस्तान के लोग दिल के बहुत ही अच्छे हैं। एक कज़न बग़ैर पूछे फ़ोन उठा लेती है, एक बहुत इज़्ज़त से बग़ैर खाना खिलाए घर से निकाल देती है और एक खाना भी नहीं पूछती। ओ खुदाया, उसने बेइख्तियार माथे को छुआ। तुमने खाना नहीं खाया? कहाँ खाता, वहाँ तो अभी लगा ही नहीं था और यहाँ घर के दोनों ख़वातीन ने पूछा ही नहीं। वो उसकी बात मुकम्मल होने से कबल ही भाग कर जल्दी से किचन की तरफ आई और फ्रिज खोला। आज वहाँ खाना था तो कुछ बनाया ही नहीं। हमारे यहाँ रात का सालन अगले दिन कोई नहीं खाता। ठहरो, मैं अंडे बना लेती हूँ। उसे याद आया, खाना तो उसने भी नहीं खाया था मगर उसे इतनी भूख नहीं थी। अंडों का खाना खोला तो अंदर दो ही अंडे रखे हुए थे। उसे बेपनाह शर्मिंदगी हुई।
इन दो अंडों से तो कुछ नहीं बनेगा। उसने ये कहते हुए फ्रिज का दरवाज़ा बंद कर दिया। जहान ने जैसे उस पर अफसोस करते हुए सर हिलाया। तुम्हें शायद भूल गया है कि तुम इस्तांबुल के बेहतरीन शेफ़ में से एक से बात कर रही हो। आराम से बैठ जाओ इधर कुर्सी पे, मैं खुद बना लूँगा सब कुछ। उसने अपना सिल्वर स्मार्टफ़ोन मेज़ पे रखा और फिर आगे बढ़कर फ्रिज, फ्रीज़र, कैबिनेट्स हर चीज़ खोल खोल कर निक, बाहर निकालने लगा। फ्रोज़न कीमा पास्ता का पैकेट, जमे मटरों का लिफाफा, सब्जियों के खाने से चंद सब्जियां चुन लीं। वो तमाम चीज़ें काउंटर पे जमा करता जा रहा था। तुम इस वक्त पास्ता बनाओगे? वो हैरत से कुर्सी पे बैठी उसे देख रही थी। वो अभी तक अपने सब्ज़ फ्रॉक, परांदे और टीके समेत बैठी हुई थी और उसे कपड़े तब्दील करना बिल्कुल ही भूल गया था। हाँ, और मुझे कुकिंग के दरमियान टोकना मत, मैं बहुत बुरा मानता हूँ। मुस्कुराते हुए वो सब्जियां धो रहा था। और तुम्हारा बुखार कैसा है? अब ठीक है। उसने खुद ही अपना माथा छुआ। वो कल की निस्बत कदरे ठंडा था। वैसे मुझे हैरत ज़ाहिद मामू और उनके बेटे पे है। उस लड़की ने इतनी बदतमीज़ी की और उन्होंने उसे कुछ भी नहीं कहा। वो वाक़तन हैरत से कहता सब्जियां कटिंग बोर्ड पे रखकर खटाखट काट रहा था। उसके हाथ मशीन की तरह से चल रहे थे। उसकी एक दिन के बाद रुखसती है, शायद वो उसका दिल बुरा नहीं करना चाहते होंगे ना। उसने शाने उचकाए। मगर उसने बहुत मिसबिहेव किया। वो अफसोस से कहता पानी उबलने के लिए रख रहा था। दूसरी जानिब उसने फ्राई पैन में ज़रा सा तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। असल में उसके फियांसी ने किसी कैनेडियन रियलिटी शो में एक डेढ़ मिलियन डॉलर जीते हैं। इसी पे उसका दिमाग सातवें आसमान पे है और वो ज़मीन पे बग़ैर दिमाग के घूम रही है। वो टेक लगाए टांग पे टांग रखे बैठी बता रही थी। कैनेडियन शो में डेढ़ मिलियन डॉलर बहुत अच्छी कवर स्टोरी है। उसने ज़रा सा हंसकर सर झटका, साथ ही वो फ्राई पैन में फ्राई हुई सब्जियों को बजाय।
कफ़कीर से हिलाने के फ्राई पैन का हैंडल पकड़े दाएँ बाएँ तो कभी ऊपर नीचे हिला रहा था। सब्जियाँ चंद इंच ऊपर को उड़तीं और फिर वापस पैन में आ गिरतीं। क्या मतलब? उसने नासमझी से उसे देखा। अगर किसी पाकिस्तानी ने कैनेडियन शो में इतनी बड़ी रकम जीती होती तो मीडिया पे हर जगह आ चुका होता। मुझे तो वो लड़का शक्ल से ही क्रिमिनल लग रहा था। ताज़ा ताज़ा आई ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए कवर बनाया है और क्या। अच्छा? उसे ताज्जुब हुआ। उस पे तो उसने सोचा ही नहीं था। अलबत्ता क्रिमिनल से उसे कुछ याद आया था। जहान, तुम्हारे रेस्टोरेंट पे जो हमला हुआ था उसका कुछ पता चला? नहीं। वो गर्दन तिरछी किए सास की सॉस की बोतल पैन में उंडेल रहा था। हालांकि मेरी इस्तांबुल में किसी से कोई दुश्मनी नहीं है। इम्कान है कि किसी और के धोखे में उन लोगों ने मेरा रेस्टोरेंट उलट दिया था। एक दुश्मनी तो खैर अब उसकी बन चुकी थी, मगर वो तो खुद भी उससे वाकिफ़ नहीं था। तुम तो कहने कहते थे कि इस्तांबुल में ऐसा कोई क्राइम सीन नहीं है। खैर, अब इतने भी बुरे हालात नहीं हैं और डार्क डार्क साइड तो हर बड़े शहर की होती है। वो चूल्हे के सामने खड़ा उसकी तरफ पुश्त किए पैन में कीमा भून रहा था। कीमे और शिमला मिर्च की भुनी भुनी खुशबू महक रही थी सारे किचन में फैलने लगी थी। उसकी गुमशुदा भूख एकदम से ही जाग उठी थी। तुम्हें पाकिस्तान आकर कैसा लगा जान? वो ठोड़ी तले मुट्ठी रखे उसे देखती सादगी से पूछने लगी। ये यहाँ आने के बाद उनकी पहली बाकायदा गुफ्तगू थी। अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। मगर फ़ुरक़ान मामू की बातें मैंने तो ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मेरे रिश्तेदार इतनी तीखी बातें भी कर लेते होंगे। उसने जैसे झुरझुरी लेकर सर झटका। आज वो सारा दिन ताया फ़ुरक़ान की कंपनी में रहा था तो ये रद्द-अमल फ़ितरी था। वो इतने तीखे नहीं हैं और बहुत प्यार करते हैं हम लोगों से। बस उनके अपने नज़रियात हैं जो इतने सख्त हैं कि अगर कोई उन पर पूरा ना उतरे तो वो उसकी ग्रेटिंग बहुत नीचे कर देते हैं। व्हाटएवर। वो अब उबली पास्ता के पतीले में कीमा और सॉस उंडेल रहा था। फिर उनको अच्छी तरह मिक्स करके उसने उसे दम पे रख दिया। फिर हाथ धोने लगा। वो सभी अब वो उसके पास आकर बैठेगा, मगर वो हाथ धोकर अब सारा फैला फैलावा जो लगा हुआ था, छोटे बर्तन, सब्जियों के छिलके, खाली शॉपर, वो जल्दी जल्दी से उठी। मैं कर देती हूँ, प्लीज़ तुम बैठी रहो। जितनी फूहड़ तुम हो मैं जानता हूँ। अगर तुमने मेरी मदद करवाई तो दो घंटे ही लग जाएंगे, जबकि मैं अकेला ही कर लूँगा, दो मिनट में हो जाएगा। ठीक है, खुद ही कर लो। वो कदरे नाराज़ होते हुए कहती हुई दोबारा से बैठ गई और वाकई उसने दो तीन मिनट में हर चीज़ अपनी जगह पर ही रख दी। चंद एक बर्तन जो पकाने के दौरान मेले मैले हुए थे वो धो कर स्टैंड में लग गए और स्लैब चमका दिए गए। वो बंदा कमाल का था। तुम कब से रेस्टोरेंट चला रहे हो? अब तो बहुत अरसा हो गया। अच्छा मैं बर्तन लगाता हूँ, तुम सुलेमान मामू को बुलाओ, उन्होंने भी खाना नहीं खाया था। अरे हाँ, वो माथे पे हाथ मारती उठी। फिर निगाह फिर निगाह उसके सिल्वर स्मार्टफोन पे पड़ी जो मेज़ पे रखा हुआ था। तुम्हें पता है डीजे को तुम्हारा फ़ोन बहुत पसंद था। वो हमेशा कहती थी कि जहान से कहना जब अपना ये एक दो लाख का फ़ोन फेंकना हो तो सुभानजी के बाहर ही फेंके फेंके। वो उदासी से मुस्कुरा कर बोली तो वो हंस दिया। वैसे ये उसके लगाए गए तमगे से कहीं ज़्यादा महंगा है। अच्छा, उसे ज़रा हैरत हुई, इतना कीमती फ़ोन क्यों ख़रीदा तुमने? ख़रीदा नहीं था, गिफ्ट मिला था, स्पेशल गिफ्ट। वो मुस्कुराकर जैसे कुछ याद करके बोला, किसने दिया था? सिम वन समवन स्पेशल। अच्छा जाओ अभी मामू को बुला लाओ। वो टाल गया तो वो शाने उचकाती हुई वहाँ से चली गई। अब्बा का दरवाज़ा बजा कर वहीं से बुलाकर वो वापस लाउंज में आई तो वहाँ मेज़ पे प्लेटें और गिलास रख रहा था। वो बड़े सोफे पे बैठी और रिमोट उठाकर टीवी चला दिया। जिस वक्त अब्बा ज़रा हैरान से बाहर आए, जहान पास्ता की डिश उठाए किचन से निकल रहा था और वो मज़े से अपने कामदार जोड़े में टांग पे टांग रखे बैठी चैनल बदल रही थी।
अब्बा उनको देखकर जल्दी से उठी और जहान के हाथ से ट्रे ले ली। सॉरी मामू, हमने आपको उठा दिया। आपने खाना नहीं खाया था सो अधूरा छोड़कर उसने उनकी तरफ प्लेट बढ़ाई। Thank you. अब्बा ने कदरे नासमझी से खाने को देखा और फिर हया को ये तुमने बनाया है? नहीं, जहान ने। वो मुस्कुराहट दबाकर बोली। वैसे मामू ये इटालियन रेसिपी नहीं है, ज़रा देसी स्टाइल में बनाया है जैसे मम्मी बनाती हैं। आपको पास्ते में कीमा पसंद है ना, मम्मी ने बताया था मुझे। सुलेमान साहब चौंक कर उसे देखने लगे। उसको दिल तोड़ने का फ़न आता था। दिल तोड़ने का फ़न आता था तो टूटने हुए टूटे हुए दिलों को दोबारा जोड़कर उन्हें जीतने का फ़न भी आता था। वो अपनी जगह रह गई, बैठी ही रह गई। उसे अब एहसास हुआ था कि वो रफ एंड टफ सा बंदा तो भूखा भी सो जाता, मगर रात के एक बजे अगर उसने इतना एहतमाम किया था तो सिर्फ़ और सिर्फ़ अब्बा के लिए, क्योंकि उसे याद था कि अब्बा ने खाना नहीं खाया और उसे शायद एहसास हो गया था कि वो उससे ज़रा खिंचे खिंचे से रहते हैं। और हया को ख़ुद अब याद आया था कि कीमा वाला पास्ता अब्बा को पसंदीदा था। वो जानती थी कि उस इस अमल से जहान ने अपने और अब्बा के दरमियान हायल नफ़रत को ख़त्म करने की कोशिश की थी। पास्ता बहुत मज़े का था, मुंह में जाते ही घुल जाने वाला। सुलेमान साहब ने तारीफ़ नहीं की, मगर उनके चेहरे से ज़ाहिर था कि उन्हें अच्छा लगा था। वो ख़ुद भी बहुत शौक़ से खा रही थी। डीजे के बाद ये पहला खाना था जो उसने दिल से खाया था। दो लड़कियों का अगवा। टीवी पे स्क्रीन पे बीबीसी चल रहा था और जो खबर न्यूज़ कास्टर ने पढ़ी उस पे उन तीनों ने चौंक कर सर उठाया। कोनिया तुर्की का शहर था, जलालुद्दीन रूमी का शहर। जहान ने बिजली की सी तेज़ी से रिमोट उठाया और चैनल बदल दिया। क्या कहा उसने? कोनिया? अब्बा जो हाथ रोक कर स्क्रीन को देखने लगे थे, चैनल तब्दील होने पे उलझ कर जहान को देखा। वो सादगी से मुस्कुरा दिया। नहीं, कोनिया नहीं, उसने कहा था कीनिया। और लेना। वो रिमोट एक तरफ रख कर उन्हें फिर से सर्व करने लगा था। अब्बा ने ज़रा सर हिलाया, गोया वो अपनी समाअत के धोखा देने पे उलझे हुए थे। हया ने जहान को देखा और जहान ने उसे, फिर दोनों ज़ेर लब मुस्कुरा दिए। अभी वो अब्बा के सामने तुर्की का इमेज ख़राब नहीं होने देना चाहता था।